स्वागत है आप सभी का My Gadget experience में। दोस्तों, इस साल 2022 में कंज्यूमर और कॉमर्शियल ऑडियो सिस्टम के पॉपुलर ब्रांड JBL ने एक 2.1 channel sound bar JBL Cinema SB271 launch किए हैं। इस वीडियो में इसी HOME THEATRE SYSTEM का अनबॉक्सिंग, रिव्यू और साउंड टेस्ट करेंगे। इस साउंड बार को मैंने Amazon से डिस्काउंट के साथ बारह हजार रुपए में खरीदा है। यही साउंड बार Flipkart में JBL Cinema SB270 के नाम से बिकता है। इन दोनों में कंफ्यूज न होवे। सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। यह मुझे इस तरह के बॉक्स में मिला है। बॉक्स हल्का सा डैमेज हो गया था। बॉक्स के अंदर वायरलेस सबवूफर यूनिट, एक्सेसरीज के पैकेट और साउंड बार अच्छे से पैक होकर रखे हुए हैं। सबवूफर यूनिट और साउंड बार के साथ मिलने वाले एक्सेसरीज में एक रिमोट कंट्रोलर, दो ट्रिपल ए बैटरी, दो power cords, HDMI cable, user manual और warranty card, safety instructions, wall mount instructions और स्क्रू है। फिजिकली देखें तो इस साउंड बार की ब्लैक बॉडी प्लास्टिक के साथ ग्लॉसी सरफेस है और फ्रंट में मेटल की जाली है, जिनके पीछे स्पीकर ड्राइवर्स लगे हुए हैं। यह साउंड बार काफी स्लिम है और उठाने में हल्की नहीं है। इसकी लंबाई 35 इंच है। साउंड बार के ऊपर टच कंट्रोल्स दिए हैं। साउंड बार के सामने 1.89 इंच इंटू 3.54 इंच के दो स्पीकर ड्राइवर और दो ट्विटर लगे हैं और बीच में कुछ एलईडी इंडिकेटर हैं। साउंड बार के पीछे सारे कनेक्टिविटी पोर्ट्स हैं, जिनमें एक USB port, HDMI ARC port, optical port और पावर कनेक्शन के लिए पोर्ट है। वॉल माउंट करने के लिए पीछे ही दोनों तरफ माउंटिंग पोर्ट लगा सकते हैं। नीचे टेबल माउंटिंग के लिए दो रबर पैड हैं। इसके साथ मिलने वाले ब्लैक कलर के वायरलेस सबवूफर की बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। पूरी बॉडी वुडन है। अच्छी क्वालिटी की एमडीएफ बोर्ड का यूज किया गया है। इसका वजन ज्यादा है और सरफेस की मैट फिनिशिंग भी बहुत अच्छी है। सबवूफर बिल्कुल प्रीमियम क्वालिटी का है। सबवूफर के सामने JBL की ब्रांडिंग है। पीछे bass reflex port, power connection के लिए पोर्ट और वायरलेस कनेक्टिविटी के लिए पैनल है, जिसमें रीसेट बटन और एलईडी इंडिकेटर है। इसमें इसका सबवूफर ड्राइवर डाउन फायरिंग है, इसलिए नीचे की तरफ है। इसका साइज 5.25 इंच है। इसके वूफर ड्राइवर को किसी तरह से कवर नहीं किया गया है। चारों कोनों में फुट है, जिससे इसका ड्राइवर एक निश्चित हाइट पर रहता है ताकि बेस दबे ना। तो ओवरऑल इस HOME THEATRE SYSTEM की बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है, दिखने में काफी प्रीमियम है। इनके स्पेसिफिकेशंस को देखें तो इसका साउंड बार 104 वाट और सबवूफर 116 वाट का पावर आउटपुट देते हैं, जो कुल मिलाकर 220 वाट हो जाता है। यह डॉल्बी ऑडियो को सपोर्ट करता है। कनेक्टिविटी के लिए HDMI ARC और ऑप्टिकल पोर्ट है। इसका USB port audio play करने के लिए नहीं है, सिर्फ फर्मवेयर अपडेट के लिए है। वायरलेस कनेक्टिविटी के लिए लेटेस्ट ब्लूटूथ वर्जन 5.1 है।
मुझे लगता है इसे मॉडर्न टीवी से कनेक्ट करने के लिए बनाया गया है। अब ऑडियो प्ले करने के लिए इसे ऑन करते हैं। इनके साउंड बार और वायरलेस सबवूफर अपने आप कनेक्ट हो जाते हैं। साउंड टेस्ट के लिए अलग अलग मोड में कई ऑडियो प्ले किए हैं।
मुझे प्यार है तुमसे हाँ तुझ में तो मेरा जहाँ।
शायद इससे तेरी याद ताजा हो जाए।
Have 125 seconds until catastrophic failure.
What? Why?
Unexpected motion has caused the deterioration to escalate.
इस HOME THEATRE SYSTEM की ऑडियो क्वालिटी का अंदाजा हुआ होगा। इसके साउंड रिकॉर्ड करने से पहले इसे 12 से 15 घंटे यूज कर लिए गए हैं ताकि बेस्ट साउंड मिल सके। इस HOME THEATRE SYSTEM से बहुत बढ़िया साउंड क्वालिटी मिलती है। इनके साउंड में बेस, वोकल्स और ट्रेबल्स सही से सुनाई देता है। सबसे पहले बेस की बात करें तो इससे डिसेंट बेस मिलता है। बेस में डीप बेस सुन पाएंगे, सुनने में काफी प्लीजेंट लगता है। इसमें एक्स्ट्रा बेस है ऐसा कंपनी द्वारा कहा गया है, लेकिन बेस बूस्टेड नहीं लगता, बिल्कुल नेचुरल बेस सुनाई देता है। वोकल्स भी बढ़िया इंटेंसिटी के साथ क्लियर सुनाई देता है और मिड रेंज के साउंड इंस्ट्रूमेंट की आवाज, वोकल्स सही से सुन पाएंगे। कई मूवीज देखे हैं और सॉन्ग सुने हैं, इनके डायलॉग्स बिल्कुल क्लैरिटी के साथ सुन पाएंगे। इससे मिलने वाले ट्रेबल्स भी क्लियर और क्रिस्प सुनाई देता है। बेस, मिड रेंज और ट्रेबल्स सभी मिलकर एक्सीलेंट साउंड प्रोड्यूस करते हैं। इनसे मिलने वाला साउंड बिल्कुल नेचुरल लगता है, एक्स्ट्रा फेक बेस नहीं, सही मिड रेंज और वोकल्स, बिना इरिटेट करने वाला क्रिस्प ट्रेबल्स।
सामे आजा सामे बलम सामे परम।
मुँह दिखा के जोड़े जियर चुराए रे वही बना के तेरे घर किसी न चाहे रे।
कई स्पीकर यूज किए हैं जिसका हाई ट्रेबल्स क्रिस्प सुनाई तो देता है लेकिन इरिटेट भी करता है। लेकिन JBL में ऐसा नहीं है, इसका साउंड क्रिस्प है लेकिन इरिटेट नहीं करती। इसमें कोई भी फ्रिक्वेंसी रेंज डोमिनेट नहीं करती है और न ही दबी हुई लगती है। बिल्कुल बैलेंस्ड साउंड सुनाई देता है, चाहे हाई वॉल्यूम हो या लो वॉल्यूम। इनका ऑडियो डिस्टॉर्शन भी नहीं होता है। साउंड बिल्कुल क्लीन सुनाई देता है। इसके साउंड को मेलोडियस कह सकते हैं। सभी ड्राइवर्स के बीच ऑडियो सेपरेशन अच्छे से हो जाता है। इसमें साउंड कंट्रोल करने के लिए इसके रिमोट कंट्रोलर में चार अलग-अलग साउंड मोड है, न्यूज, म्यूजिक, मूवी और वॉइस। जिस तरह का कंटेंट आप देखना चाहते हैं इन साउंड मोड को सेलेक्ट करके उन कंटेंट के ऑडियो को सही से सुन पाएंगे। वॉइस मोड काफी यूजफुल है डायलॉग्स सुनने के लिए। इस HOME THEATRE SYSTEM से अच्छी लाउड साउंड प्रोड्यूस हो जाती है। लाउड साउंड में भी ऑडियो बिना डिस्टॉर्शन के क्लैरिटी के साथ सुनाई देता है। इसमें डॉल्बी ऑडियो वाले कंटेंट भी प्ले किए हैं। डॉल्बी ऑडियो चलाने पर ऑडियो ज्यादा क्लैरिटी के साथ इनहेंस्ड साउंड मिलता है।
Idea what's possible.
लेकिन दोस्तों, एक साउंड बार से सराउंड साउंड वाली फीलिंग नहीं मिलेगी। हाई वॉल्यूम में वर्चुअल सराउंड का दावा जरूर करते हैं, लेकिन खास समझ में नहीं आता। कनेक्टिविटी के लिए इसमें HDMI ARC और ऑप्टिकल पोर्ट है। इस HOME THEATRE SYSTEM को स्पेशली टीवी से कनेक्ट करके यूज करने के लिए बनाया गया है, क्योंकि HDMI ARC और ऑप्टिकल पोर्ट से जब टीवी को कनेक्ट करते हैं तब बढ़िया डिटेल्स के साथ ऑडियो सुनाई देता है और डॉल्बी ऑडियो भी इन्हीं से मिलती है। वायरलेस कनेक्टिविटी के लिए ब्लूटूथ वर्जन 5.1 है। कनेक्शन में कोई दिक्कत नहीं आई है और बिना डिले के ऑडियो स्ट्रीमिंग होता है, जो कि काफी लोगों को पसंद आएगा। साउंड बार में टच इनपुट्स दिए हैं, जिनसे volume up down input mode select कर सकते हैं। रिमोट कंट्रोलर में भी input selection, sound mode, volume change, इन सब के लिए डेडिकेटेड बटन दिए हैं। इस साउंड बार में सामने चार अलग-अलग कलर के एलईडी इंडिकेटर दिए हैं। इन्हीं से ही स्टैंड बाय और इनपुट मोड का पता चलता है। HDMI के लिए व्हाइट, ऑप्टिकल के लिए ऑरेंज, ब्लूटूथ के लिए ब्लू और स्टैंड बाय के लिए रेड। यह तो थी इस HOME THEATRE SYSTEM की साउंड क्वालिटी और उनके परफॉर्मेंस। अब इससे जुड़ी कुछ जरूरी बातें और कुछ कमी भी देख लेते हैं। इसके सब वूफर यूनिट के ड्राइवर को किसी तरह से कवर नहीं किया गया है, नीचे की तरफ खुला हुआ है जिसे डैमेज होने का खतरा है, या कभी फ्लोर पर रखने पर चूहे आसानी से इन्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसे मेटल की जाली से कवर करना चाहिए था।
इसका वूफर ड्राइवर डाउन फायरिंग है, इसलिए इसका बेस सब वूफर यूनिट के प्लेसमेंट पर भी डिपेंड करता है कि किस टाइप के सरफेस पर रख रहे हैं, उस हिसाब से बेस में अंतर हो सकता है। इस साउंड बार से काफी लाउड साउंड मिल जाता है, लेकिन इसके मैक्सिमम पावर आउटपुट 220 वाट के हिसाब से थोड़ी कम लग सकती है। यहाँ पर दोस्तों यह ध्यान रखना है कि इसका साउंड उतना ही लाउड होता है जितने में साउंड अच्छी मिलती है, बेवजह एक्स्ट्रा लाउड नहीं है जिसमें साउंड डिस्टॉर्शन हो। इसमें इनपुट मोड, वॉल्यूम स्टेटस यह सब देखने के लिए डिस्प्ले नहीं है। अलग अलग कलर के सिर्फ चार एलईडी लाइट है जो कि सफिशिएंट नहीं है। Dolby audio, PCM, sound mode, volume level, track number यह सब पता भी नहीं चलेगा। पता ही नहीं चलता कि डॉल्बी ऑडियो चल रहा है या पीसीएम ऑडियो। टीवी सेटिंग से ही पता लगा पाएंगे। मेरे ख्याल से इतने महंगे HOME THEATRE SYSTEM में डिस्प्ले का ना होना एक बड़ी कमी है। इसमें ऑडियो कंट्रोल के लिए प्री डिफाइंड साउंड मोड जैसे न्यूज, सॉन्ग, मूवीज, वॉइस हैं, जिन्हें कंटेंट के अनुसार सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन बेस और ट्रेबल कंट्रोल इसमें नहीं मिलेगा। इस HOME THEATRE SYSTEM को स्पेशली एलसीडी या एलईडी टीवी के साथ यूज करने के लिए बनाया गया है, क्योंकि इसमें कनेक्टिविटी के लिए HDMI ARC और ऑप्टिकल पोर्ट ही है, जबकि यूएसबी और ऑक्स पोर्ट नहीं मिलता है। वैसे बेस्ट साउंड तो HDMI ARC और ऑप्टिकल पोर्ट से ही मिलती है। ओवरऑल JBL Cinema SB271 एक बहुत बढ़िया HOME THEATRE SYSTEM है। इसकी sound quality, build quality, features एक दूसरे HOME THEATRE SYSTEM Polk Signa S2 की याद दिलाती है। इस HOME THEATRE SYSTEM को उन लोगों को लेना चाहिए जिनको अच्छी क्वालिटी का बैलेंस्ड मेलोडियस साउंड चाहिए और जो अपनी टीवी के लिए एक परफेक्ट साउंड बार चाहते हैं। साउंड क्वालिटी में यह आपको निराश नहीं करेगा। अगर यह HOME THEATRE SYSTEM पसंद आता है तो डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से परचेस कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें, चैनल से जुड़े रहिए। धन्यवाद।